Examdwar चैनल पर स्वागत है। लाइक करें हमारे वीडियोज़ को और साथ ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नए वीडियोज़ मिलते रहे।
हेलो फ्रेंड्स, मैं इंद्रजीत आपके अपने यूट्यूब चैनल Examdwar पे आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हाजिर हूं आपके सामने एक नए सेशन में और इसमें हम बात करेंगे सिन्धु घाटी सभ्यता पर। सिन्धु घाटी सभ्यता से जितने भी प्रश्न बनते हैं उन सभी के लेकर मैं इस वीडियो में आपके सामने हाजिर हूं। तो चलिए, ये सिन्धु घाटी सभ्यता पर आधारित महत्वपूर्ण प्रश्न का ये सेशन है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आप एक बार ये वीडियो देख लेते हैं आपको दो से तीन नंबर आपके इस सेशन से यानी इस सीरीज से सिन्धु घाटी सभ्यता से आपके पक्के हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने सिन्धु घाटी सभ्यता का प्रश्न का सेशन। उससे पहले अगर आपको सरकारी नौकरी की बेहतर ऑनलाइन तैयारी करनी है तो Examdwar चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ आपको बेहतर तैयारी कराई जाती है। और हमारा सबसे पहला क्वेश्चन शुरू होता है सिन्धु घाटी सभ्यता का ये सेशन है, इसमें हम सिन्धु घाटी सभ्यता से रिलेटेड सभी प्रश्न करेंगे। तो चलिए देखते हैं प्रश्न। सबसे पहले इतिहास का पिता किसे समझा जाता है? तो किसे कहा जाता है? तो हेरोडोटस का सही आंसर हो जाएगा। ये वन लाइनर प्रश्न है और बहुत दो, दो चार पाँच मिनट में आपको ये पूरे कंप्लीट हो जाएंगे। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। जिस काल में मानव की घटनाओं का कोई लिखित वर्णन नहीं होता उस काल को क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है प्रागैतिहासिक काल। इस काल में लिखित किसी भी चीज़ का वर्णन नहीं होता है, इसे प्रागैतिहासिक काल कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, मानव जीवन की घटनाओं का लिखित वर्णन क्या कहलाता है? तो मानव जीवन की घटनाओं का लिखित वर्णन इतिहास कहलाता है। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न क्या है? तो अगला प्रश्न है, आग का आविष्कार किस युग में हुआ? आग का आविष्कार कब हुआ था? तो ये पूरा पाषाण युग में हुआ था आग का आविष्कार। अगला प्रश्न है, पूरा पाषाण युग में मानव की जीविका का मुख्य आधार क्या था? तो यह था शिकार करना। चलिए अगला प्रश्न है, पहिए का आविष्कार किस युग में हुआ? तो पहिए का आविष्कार नौ पाषाण युग में हुआ था। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम क्या है? तो यह है सिन्धु घाटी सभ्यता। अगला प्रश्न है, सिन्धु घाटी सभ्यता का क्या काल माना जाता है? तो पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व। क्या है सिन्धु घाटी सभ्यता? पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ ईसा पूर्व के बीच माना जाता है। अब देखते हैं अगला प्रश्न, सिन्धु घाटी सभ्यता में सर्वप्रथम घोड़े के अवशेष कहाँ मिले? तो ये सूरकोटदा से मिला था घोड़े का अवशेष। अगला प्रश्न है, सिन्धु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो ये था व्यापार करना। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? तो ये कांस्य युग की सभ्यता थी। कौन सी? हड़प्पा सभ्यता। अगला प्रश्न है, सिन्धु घाटी सभ्यता में घर किससे बने थे? तो ये पक्की ईंटों से बने थे सिन्धु घाटी सभ्यता के घर।
अब है हमारा अगला प्रश्न, हड़प्पा के लोग कौन सी फसल में सबसे आगे थे? तो ये कपास के फसल में सबसे आगे थे। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की? तो ये दयाराम सहनी ने की थी हड़प्पा सभ्यता की खोज। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का प्रथम बंदरगाह था? तो सिंधु सभ्यता का प्रथम बंदरगाह कौन था, था? तो ये लोथल था। और लोथल कहाँ? तो ये गुजरात में है। चलिए अगला प्रश्न है, सिन्धु घाटी सभ्यता का स्थल कालीबंगा किस प्रदेश में है? तो कालीबंगा कहाँ है? तो ये राजस्थान में है। हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? तो 1921 में हुई थी हड़प्पा सभ्यता की खोज। और किसने किया था? तो ये दयाराम साहनी ने किया था 1921 में। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी? तो ये उचित समतावादी थे। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के किस स्थल को नखलिस्तान कहा गया है? तो ये मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो मोहनजोदड़ो वह स्थान है जिसको नखलिस्तान कहा गया है। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता में हल से खेत जोतने का साक्ष्य कहाँ मिला है? तो ये कालीबंगा में मिला है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से प्राप्त हुआ है? तो ये कालीबंगा से हुआ है। सिंधु सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ मिला? तो ये मोहनजोदड़ो में मिला है। सिंधु सभ्यता की मुद्रा पर किस देवता का चित्र अंकित था? तो ये पशुपतिनाथ का चित्र अंकित था। मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ है मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ क्या होता है? मृतकों का टीला। चलिए आगे चलते हैं। सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर किस पशु का प्रकीर्णन सर्वाधिक हुआ है? तो ये हुआ है बैल का। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा है? तो ये है हड़प्पा। हड़प्पा सिंधु सभ्यता का सबसे पुराना शहर है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में चांदी की उपलब्धता के साक्ष्य कहाँ मिले? हड़प्पा की संस्कृति में मान हड़प्पा की संस्कृति में इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मांडा किस नदी पे स्थित था? तो ये चिनाब नदी पे स्थित था। क्या? मांडा। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता का प्रमुख स्थल रोपड़ किस नदी पर स्थित है? तो ये रोपड़ सतलज नदी पे स्थित है। अगला प्रश्न है, हड़प्पा में बेहतर जल प्रबंधन का पता किस स्थान से चलता है? तो ये चलता है धौलावीरा से। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के लोग मिट्टी के बर्तनों पर किस रंग का प्रयोग करते थे? तो वो लाल रंग का प्रयोग करते थे। सिन्धु घाटी की सभ्यता किस युग से संबंधित थी? तो ये आदि ऐतिहासिक युग से संबंधित थी सिन्धु घाटी सभ्यता की।
चलिए आगे चलते हैं। सिन्धु घाटी सभ्यता की प्रमुख फसल कौन सी थी? तो ये था जौ एवं गेहूं। ये दो सिन्धु घाटी सभ्यता की प्रमुख फसल थी, जौ और गेहूं। हड़प्पा की समकालीन सभ्यता रंगपुर कहाँ स्थित है? तो रंगपुर सौराष्ट्र में स्थित है। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई किसने करवाई? तो सर जॉन मार्शल द्वारा करवाई गई थी हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई। चलिए अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के लोग सबसे अधिक किस देवता में विश्वास रखते थे? तो ये पशुपतिनाथ देवता में विश्वास रखते थे। हड़प्पा की सभ्यता में मोहरे किससे बनी थी? तो ये सेलखड़ी से बनी थी। अगला प्रश्न है, किस स्थान से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? तो ये हुआ है मोहनजोदड़ो से। अगला है, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो ये मोहनजोदड़ो अभी सिंध पाकिस्तान में स्थित है। हड़प्पा वासियों ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? तो ये किया था तांबे का। और देख लेते हैं आगे कुछ प्रश्न है। स्वतंत्रता के बाद भारत में हड़प्पा के युग के संस्थानों की खोज सबसे अधिक किस राज्य में हुई? तो ये हुआ था गुजरात में। अगला प्रश्न है, हड़प्पा के निवासी किस धातु से परिचित नहीं थे? तो वो लौह से यानी लोहा से परिचित नहीं थे हड़प्पावासी। चलिए आगे देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? तो ये ताम्र युग की सभ्यता थी। हड़प्पा के निवासी किस खेल में रुचि रखते थे? वो शतरंज में रुचि रखते थे। अगला प्रश्न है, हड़प्पा के किस नगर को सिंध का बाग कहा जाता था? तो मोहनजोदड़ो को सिंध का बाग कहा जाता था। हड़प्पा के निवासी घरों एवं नगरों के विन्यास के लिए किस पद्धति को अपनाते थे? तो ग्रिड पद्धति को अपनाते थे। चलिए आगे देखते हैं, वैदिक सभ्यता से कुछ प्रश्न है, उसे भी हम इस सेशन में देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, आर्य शब्द का अर्थ क्या है? तो श्रेष्ठ या कुलीन अर्थ शब्द का अर्थ होता है। आर्यों की भाषा क्या थी? तो आर्यों की भाषा थी संस्कृत। अगला प्रश्न है, आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो पशुपालन एवं कृषि आर्यों का मुख्य व्यवसाय था। आर्यों ने सबसे पहले किस धातु की खोज की? तो आर्यों ने सबसे पहले लोहा की खोज की। उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी व ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को क्या कहा जाता था? तो उन्हें श्रमण कहा जाता था। अगला प्रश्न है, वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग क्या है? तो यह है शुल्ब सूत्र। वेदों की संख्या कितनी है? तो वेदों की संख्या है चार। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो यह है ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है। अगला प्रश्न है, किस वेद द्वारा वैदिक संस्कृति के बारे में ज्ञान होता है? तो ऋग्वेद द्वारा। भारत के राजचिन्ह में लिखा सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो ये मुंडक उपनिषद से लिया गया है। क्या? सत्यमेव जयते। चलिए आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ किस देवता को कहा जाता है, किस वेद को कहा जाता है? तो ये सामवेद को कहा जाता है, भारतीय संस्कृत का आदि ग्रंथ। भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ सामवेद। प्रथम विधि निर्माता कौन है? कौन है? तो ये है मनु। मनु स्मृति के रचयिता भी है मनु।
अगला प्रश्न है, कृष्ण भक्ति का प्रथम एवं प्रधान ग्रंथ कौन सा है? तो श्रीमद् भागवत गीता। ये कृष्ण भक्ति का प्रथम एवं प्रधान ग्रंथ है। कौन सा? श्रीमद् भागवत गीता। और इसी के साथ आज का हमारा ये सेशन समाप्त होता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही चैनल के बग, एक सब्सक्राइब के बगल में एक बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर ले, जिससे हर हमारे आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिए। आप हमसे WhatsApp group के माध्यम से जुड़ सकते हैं। WhatsApp group का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। हमारे चैनल पे आप Math, GK और REASONING के वीडियो मिल देख सकते हैं। सभी का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, वहाँ से आप सभी वीडियो देख सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।